तो गाइस लास्ट वाली वीडियो में आपने देखा कि कैसे फ्रैंकलिन और सारे एवेंजर्स DEVIL GOD से छुटकारा पाने के बाद में बहुत ज्यादा खुश थे। पर गाइस DEVIL GOD अपनी सारी पावर SERBIAN DANCING LADY को दे देता है और गाइस वो खुद हेल में चला जाता है। फिर guys SERBIAN DANCING LADY devil god का बदला लेने के लिए फ्रैंकलिन के घर आती है उसको किडनैप करने के लिए। और गाइस जैक, पेनीवाइज और थैनोस को एवेंजर्स के बेस पे भेज देती है, क्योंकि गाइस SERBIAN DANCING LADY चाहती थी कि जैक, पेनीवाइज और थैनोस यहाँ पे अवेंजर्स को भी किडनैप कर लें। फिर guys SERBIAN DANCING LADY Franklin को बहुत ज्यादा पीटती है और गाइस फ्रैंकलिन का मार मार के मोर बना देती है। और गाइस वहीं दूसरी तरफ जैक, पेनीवाइज और थैनोस जहरीली गैस से सारे एवेंजर्स को बेहोश कर देते हैं। और गाइस जैसे ही वो लोग सारे एवेंजर्स को किडनैप करने वाले होते हैं, तभी गाइस यहाँ पे डार्क नाइट को पता चल जाता है कि यहाँ पे जैक अवेंजर्स के बेस में है। फिर गाइस डार्क नाइट जैक से लड़ने लग जाता है, पर गाइस डार्क नाइट को भी भागना पड़ता है क्योंकि गाइस पेनीवाइज और थैनोस के पास में डार्क पावर को रोकने वाली गन थी। और फिर गाइस बाद में SERBIAN DANCING LADY सारे एवेंजर्स को पकड़ के उनकी पावर्स को निकालने की तैयारी करती है। और गाइस सबसे पहले वो ल्यूसीफर की पावर्स को निकालने की कोशिश करती है, पर फ्रैंकलिन नहीं मानता है। फ्रैंकलिन उनको रोकने की पूरी कोशिश करता है, इसीलिए guys SERBIAN DANCING LADY hell guard से फ्रैंकलिन को मारने के लिए बोल देती है। हेल गार्ड गाइस फ्रैंकलिन को भी मार देता है। और गाइस फिर SERBIAN DANCING LADY ल्यूसीफर की पावर्स को पाने के लिए मंत्र पढ़ने लगती है। तभी गाइस ल्यूसीफर की पावर्स फ्रैंकलिन की आत्मा में आ जाती हैं और गाइस फ्रैंकलिन यहाँ पे SERBIAN DANCING LADY और उसके सभी चेलों को धो देता है। और गाइस जैसे ही फ्रैंकलिन अपने दोस्तों को बाहर निकालने की कोशिश करता है, तब गाइस उसको पता चलता है कि ये जो पिंजरा SERBIAN DANCING LADY ने बनाया है इसको फ्रैंकलिन नहीं तोड़ सकता है ल्यूसीफर की पावर्स के होने के बावजूद भी। और गाइस SERBIAN DANCING LADY पूरे लॉस सैंटोस पे एक ऐसा जादू कर देती है कि आधा लॉस सैंटोस ज़ॉम्बीज में बदल जाता है। और गाइस फ्रैंकलिन को अपने दोस्तों को छोड़ के भी भागना पड़ता है क्योंकि गाइस अब SERBIAN DANCING LADY के पास में DEVIL GOD की भी पावर्स हैं और गाइस उसके चेले भी पहले से अब ज्यादा खतरनाक हैं, इसीलिए गाइस फ्रैंकलिन अकेला उनका सामना नहीं कर सकता था और सारे अवेंजर्स भी फ्रैंकलिन को भागने के लिए बोलते हैं, इसीलिए गाइस फ्रैंकलिन भाग जाता है। गाइस मुझे अपने आप पे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, मेरी आंखों के सामने मेरे सारे दोस्त एक पिंजरे में बंद थे और मैं उनकी मदद ही नहीं कर पाया। लानत है मुझ पे। अरे यार फ्रैंकलिन भैया, उसमें आपकी गलती नहीं थी, आप कुछ कर ही नहीं सकते थे। अबे यार हाँ कलुए, तो उदास मत हो।
अरे यार फ्रैंकलिन हाँ, ये समय उदास होने का नहीं, अपने दोस्तों को उस SERBIAN DANCING LADY के चंगुल से छुड़ाने का है। अरे यार हाँ हाँ फ्रैंकलिन, अभी हमें उदास नहीं होना चाहिए, बल्कि अपने दोस्तों को SERBIAN DANCING LADY के चंगुल से छुड़ाने के बारे में सोचना चाहिए।
अरे पर ये सब हम लोग करेंगे कैसे? यहाँ पे हमारे सारे के सारे अवेंजर्स किडनैप हो गए हैं और SERBIAN DANCING LADY के पास में पहले से भी बहुत ज्यादा पावर है।
अरे यार हाँ, और पेनीवाइज और थैनोस और जैक के पास में भी पहले से बहुत ज्यादा पावर है।
अरे हाँ यही तो मैं बोल रहा हूँ, हम उनका सामना किसी भी हालत में नहीं कर सकते। सिर्फ मेरे और तुम्हारे पास में ही पावर्स हैं डार्क नाइट, और यहाँ पे मैं तो अपनी पावर्स का यूज भी नहीं कर सकता। लालच है मेरे ऊपर। गाइस मैं एक नंबर का बेवकूफ गधा हूँ।
अरे यार फ्रैंकलिन क्या बोल रहे हो, हमें सिर्फ तुमसे ही उम्मीद है।
अरे मुझसे उम्मीद मत लगाओ, पता नहीं मेरी वजह से पूरा का पूरा लॉस सैंटोस यहाँ पे ज़ॉम्बीज में बदल गया।
अरे यार फ्रैंकलिन पूरा नहीं, आधा।
अरे यार हाँ फ्रैंकलिन भैया आधा लॉस सैंटोस। अरे हाँ जो भी हो, मैं एक नंबर का बेवकूफ निहायती कम अकल इंसान हूँ। मैं अपने दोस्तों के काम नहीं आ पाया, मैं अपने शहर के काम नहीं आ पाया। मुझे तो यहाँ पे चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। मैं आज मरूंगा, मैं अपनी जान दे दूंगा।
अरे यार फ्रैंकलिन क्या कर रहे हो, बाहर निकलो।
अरे नहीं नहीं, मुझे मरना है दोस्तों, आज मैं अपनी सांस रोक के इस पानी के अंदर ही रहूंगा।
अरे यार फ्रैंकलिन क्या कर रहे हो?
अरे पता नहीं आज मेरा दिमाग नहीं चल रहा है। दोस्तों कैसे हम उनको हराएंगे जिनके पास में ऐसी पावर्स हैं जिनके सामने हम एक मिनट भी नहीं टिक सकते।
अरे यार फ्रैंकलिन सबसे पहले तो हमें लॉस सैंटोस के बारे में सोचना होगा। अरे यार फ्रैंकलिन, यहाँ पे जो लॉस सैंटोस के आधे लोग ज़ॉम्बी बन गए हैं ना, वो बाकी के बचे हुए लोगों को भी ज़ॉम्बीज में बनाने में लगे हुए हैं। अरे यार हाँ, ट्रेवर ने बिल्कुल ठीक बोला, पहले हमें उन्हें बचाना होगा। अरे यार डार्क नाइट, क्या तुम कोई जादू नहीं कर सकते जिससे कि ये सारे लोग नॉर्मल हो जाएं? अरे यार अगर मैं ऐसा जादू कर सकता तो कब का कर देता। मेरे पास में SERBIAN DANCING LADY के उस जादू का तोड़ नहीं है, मैं इन लोगों को नॉर्मल नहीं कर सकता। अरे यार तो हम तीन लोग पूरे लॉस सैंटोस को कैसे बचाएंगे?
<laughs> मैं हूँ SERBIAN DANCING LADY और मैंने यहाँ पे सारे के सारे एवेंजर्स को पकड़ रखा है। तो थैनोस और पेनीवाइज तैयारियां शुरू करो इन सब की पावर्स को निचोड़ने की। इन सब की पावर्स को निचोड़ के मैं उनको अपने अंदर डालूंगी, फिर अपनी पावर से Devil God को दोबारा से जिंदा करूंगी। <laughs>
तले यार तलिबन डांसिंग ले ली, ठीक है अभी हम लोग तैयारियां शुरू करते हैं।
अरे यार हाँ हाँ SERBIAN DANCING LADY, हम लोग अभी तैयारियां करते हैं। अरे यार मैं तुमको अपनी पावर्स नहीं देने वाला।
अरे यार वेनम तुम्हारे कहने से कुछ नहीं होगा, यहाँ पे ये SERBIAN DANCING LADY हमारी पावर्स को लेके ही रहेगी।
Devil god वो समय दूर नहीं जब मैं तुम्हें दोबारा से जिंदा कर दूंगी, वो भी बहुत ही ज्यादा पावर्स के साथ में। <laughs> और तुम लोग जाओ उस ल्यूसीफर को पकड़ के लेके आओ। अरे यार वो फ्रैंकलिन का बच्चा तो मर गया, उसकी आत्मा को हम लोग कैसे पकड़ें?
अरे यार हाँ SERBIAN DANCING LADY, उसकी आत्मा को हम लोग कैसे पकड़ें?
अरे उसके लिए मैं तुम्हें एक मंत्र बताऊंगी जो कि Devil god की पावर से बना है। उस मंत्र को जैसे ही तुम बोलोगे फ्रैंकलिन की आत्मा तुम्हारे कब्जे में आ जाएगी। <laughs> अरे यार हम लोग एवेंजर्स हैं, हम लोग ऐसे हाथ पे हाथ रखे हुए नहीं बैठ सकते। अगर हमने इनको नहीं रोका तो ये यहाँ पे फ्रैंकलिन को दोबारा से पकड़ लाएंगे और फिर हमारी आखिरी उम्मीद भी खत्म हो जाएगी। और इस SERBIAN DANCING LADY, तुम ऐसा नहीं कर सकती। अरे मुझे ऐसा करने से तुम रोकोगे? तुम चूजे, तुम्हारी पावर्स मेरी पावर्स के आगे कुछ भी नहीं है। ये देखो।
अरे अरे यार ये क्या हो रहा है?
अरे यार हल्क पता नहीं। अरे ये है मेरे विंग्स। <laughs> इन विंग्स की मदद से अब तुम सबका खात्मा करूंगी मैं, खात्मा। अरे यार ऐसा नहीं हो सकता। अरे यार तुम सब के सब चुप हो जाओ वरना ये हमको पीट देगी।
अरे हाँ, ये हमको पीटने ही वाली है।
अरे पीटने नहीं, मारने वाली हूँ तुम सबको।
अरे अरे यार छोड़ दो।
<laughs> तुम लोग चिंता मत करो, अभी तो बस मैंने इनको थोड़ा सा बेहोश किया है।
अरे यार SERBIAN DANCING LADY, तुमने हमारे साथियों को भी बेहोश कर दिया है।
अरे यार इनको तो अभी उठाती हूँ, तुम काम चोरो, उठ जाओ अभी। अरे यार SERBIAN DANCING LADY, तुमने तो मुझे बहुत ही ज्यादा बुरी तरीके से पीट दिया। <laughs> अरे अभी तुम लोग बस यहाँ पे ल्यूसीफर को पकड़ के लाओ और साथ में उस डार्क नाइट को भी।
अरे यार पर मैंने सुना है कि लॉस सैंटोस में जो मिलिट्री बेस है वहां पे साइंटिस्ट इस ज़ॉम्बी वायरस को ठीक करने के लिए एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। अरे यार क्या? अरे हाँ हाँ।
अरे डार्क नाइट पर एक बात बताओ कि जादू से बने हुए लोगों को यहाँ पे साइंस की मदद से ठीक किया जा सकता है?
अरे यार बिल्कुल किया जा सकता है।
अरे यार ये तो फिर बहुत ज्यादा अच्छी बात हो गई। वैसे भी गाइस मिलिट्री कर्नल मेरा दोस्त ही है। अरे सर एक मिनट रुको, ये किसका फोन आ रहा है? अरे दोस्तों ये तो मिलिट्री कर्नल का ही फोन है। अरे हेलो, कैसे हो कर्नल? अरे यार फ्रैंकलिन तुम कैसे हो? अरे मैं तो एकदम ठीक हूँ। कैसा चल रहा है ज़ॉम्बीज को ठीक करने वाला एक्सपेरिमेंट? और यार उसके लिए ही तो मैंने तुम्हें फोन किया है। यहाँ पे मिलिट्री बेस पे ज़ॉम्बीज का एक बहुत ज्यादा खतरनाक अटैक हो गया है। अरे क्या मिलिट्री बेस पे भी अटैक हो गया?
अरे यार ऐसा तो हो ही नहीं सकता है, मिलिट्री बेस तो बहुत ज्यादा सेफ जगह है।
अरे पर ये अटैक कैसे हो गया? अरे यार पता नहीं कहाँ से बहुत सारे ज़ॉम्बीज एक साथ यहाँ पे मिलिट्री बेस पे आ गए और उन्होंने मिलिट्री बेस पे धावा बोल दिया है। हमारे बहुत सारे फौजी ज़ॉम्बीज बन गए हैं। अभी लॉस सैंटोस के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि हम लोग यहाँ पे अपने साइंटिस्टों को बचाएं, वरना अगर कहीं वो भी ज़ॉम्बी बन गए तो यहाँ पे लॉस सैंटोस के लोगों को कोई भी ठीक नहीं कर पाएगा। अरे कर्नल तुम चिंता मत करो, हम लोग तुम्हारे पास में आ रहे हैं। अरे फ्रैंकलिन हाँ जल्दी से अपनी गैंग को लेके आ जाओ। अरे मिलिट्री कर्नल मैं यहाँ पे तीन लोगों को लेके आ रहा हूँ। अरे क्या तीन लोग क्या कर लेंगे? अरे पर मेरे पास में सिर्फ तीन ही लोग हैं। अरे यार तुम तो एक बहुत ज्यादा बड़े गैंगस्टर थे। अरे हाँ पर मैंने गैंगस्टर गिरी छोड़ दी है। अरे यार तीन लोग क्या करेंगे अब, इससे अच्छा तो तुम यहाँ पे आओ ही ना।
अरे अरे काम करो, हम लोग मोंटी की गैंग को लेके जा सकते हैं।
अरे हाँ ट्रेवर, ये तुमने बिल्कुल ठीक बोला, हम लोग गाइस मोंटी की गैंग को भी तो लेके जा सकते हैं।
अरे यार हाँ।
अरे हाँ हाँ मिलिट्री कर्नल हमारे पास में गैंग है, पर उसमें ज्यादा बंदे नहीं हैं, सिर्फ सौ बंदे हैं। अरे यार आ जाओ आ जाओ, उनको लेके आ जाओ यहाँ पे, जब तक मैं सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश करता हूँ। अरे ठीक है ठीक है, आ रहे हैं हम लोग। अरे तो डार्क नाइट, हमें यहाँ पे मिलिट्री बेस पे चलना होगा।
अरे यार ठीक है ठीक है, जल्दी चलो। अरे हाँ हाँ जल्दी चलो।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया मैं भी आता हूँ। अबे कल मैं भी आता हूँ। अरे हाँ तुम लोग भी जल्दी आ जाओ। गाइस यहाँ पे मैं सबसे पहले मोंटी को भी फोन कर देता हूँ कि वो मिलिट्री बेस की तरफ पहुंचे। अरे गाइस ये देखो यहाँ पे कितने सारे ज़ॉम्बीज खड़े हैं। अरे दोस्तों ये क्या, ये मोंटी यहाँ पे फोन क्यों नहीं उठा रहा है? इसका फोन खैर मैं बाद में लगाऊंगा। अरे कहाँ पे रह गए तुम लोग, जल्दी आओ। अरे यार फ्रैंकलिन भैया आ रहे हैं आ रहे हैं।
अरे हाँ आ रहे हैं।
अरे दोस्तों ये आ गया एक ज़ॉम्बी, इसको अभी बताता हूँ मैं।
अरे हेलो फ्रैंकलिन, मैं आ गया। अरे हाँ मैं भी आ गया, पहले इन ज़ॉम्बीज को बताता हूँ। अरे यार फ्रैंकलिन, पहले हमें इनको खत्म करना होगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये यहाँ पे इतने सारे ज़ॉम्बीज कैसे आ गए? अरे दोस्तों इनको तो बताना पड़ेगा पहले। गाइस इससे पहले कि मैं इनको मारूं अपनी गाड़ी को साइड में कर लेता हूँ, क्योंकि गाइस मैं यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा बड़ा हमला करने वाला हूँ। अरे तुम लोग भी एकदम साइड में हो जाना। अबे कलुआ क्या करने वाला है तू? अरे चॉप तुम कहाँ पे हो? अबे मैं तो घर के अंदर ही हूँ। अरे घर के अंदर से बाहर तो आओ। अबे मैं नहीं आऊंगा, मुझे ज़ॉम्बी से डर लगता है। अरे दोस्त हाँ अभी मैं हमला कर सकता हूँ। गाइस ये है मेरी बॉम्ब वाली गन, तुम लोग साइड में हट जाओ, अभी मजा आएगा इन ज़ॉम्बीज को। अरे शिनचैन हट जाओ वहां से तुम। अरे नहीं नहीं गाइस यहाँ पे मिशनी गन निकालता हूँ, मेरे पीछे ही आ गए इतने सारे ज़ॉम्बीज। गाइस इनसे निपटेंगे कैसे? गाइस यहाँ पे हम लोग, अरे गाइस यहाँ पे मेरे घर के बाहर ही इतनी ज़ॉम्बीज हैं, पता नहीं मिलिट्री बेस पे कितने सारे ज़ॉम्बीज होंगे। पहले इनसे छुटकारा पाता हूँ। अरे ये ज़ॉम्बी मेरी गाड़ी के पास में क्या कर रहा है? अरे बहन जी आप भी जाओ। यहाँ पे गाइस मैंने सबका सफाया कर लिया। अरे तुम लोग कहाँ पे गए?
अरे यार आ रहे हैं आ रहे हैं।
गाइस तो आखिरकार हम लोगों को उन ज़ॉम्बीज से छुटकारा मिल गया। और गाइस अभी हम सब लोग सबसे पहले जाने वाले हैं मोंटी के पास में। पता नहीं गाइस वो हमारा फोन क्यों नहीं उठा रहा है।
अरे यार फ्रैंकलिन तुम चलाओ, इन ज़ॉम्बीज से तो मैं तुमको छुटकारा दिलाऊंगा।
अरे ठीक है ठीक है ट्रेवर।
अरे यार हाँ फ्रैंकलिन, तुम चिंता मत करो, इन ज़ॉम्बीज से तो हम आराम से निपट लेंगे।
अरे मैं चिंता कर ही नहीं रहा हूँ। अरे दोस्तों एक मिनट रुक के इनको बताता हूँ। गाइस पता नहीं कितने सारे ज़ॉम्बीज हैं। अभी गाइस हम लोगों को जल्दी से चलना होगा मोंटी के पास में। वैसे तो गाइस मोंटी के काफी सारे बेस हैं, पर गाइस वो दिन के समय तो वहां पे रहता है। अबे कलुआ कहाँ पे? अरे पोर्ट पे सामान वगैरह आता है ना यहाँ से। अबे यार हाँ हाँ, अरे वहीं पे।
अरे यार क्या फ्रैंकलिन वहां पे?
अरे हाँ वहीं पे।
अरे यार वो जगह तो काफी दूर है।
अरे यार ट्रेवर अभी हम लोग कर ही क्या सकते हैं, हमें वहीं पे जाना होगा।
अरे यार तो फिर जल्दी से ले चलो।
अरे ठीक है ठीक है। गाइस इन ज़ॉम्बीज ने यहाँ पे बीच में गाड़ियाँ और लगा रखी हैं, पर गाइस कोई बात नहीं। यहाँ पे गाइस मैं जल्दी से बूस्ट मार मार के चलता हूँ। अबे कलुआ आराम से चला, कहीं मैं गिर ना जाऊं। अरे चुप पकड़ के बैठना। अबे पकड़ के बैठा थोड़ा ही हूँ, मैं तो पकड़ के खड़ा हूँ। अरे यार चुप, तुम नाटक मत करो, हमें वहां पे जल्द से जल्द पहुंचना होगा।
अरे दोस्त यहाँ पे 280 की स्पीड से गाइस मैं गाड़ी चला रहा था। अरे अरे दोस्त पता नहीं क्या हो रहा है।
अरे यार फ्रैंकलिन चलाते रहो चलाते रहो। अरे यार फ्रैंकलिन ये ज़ॉम्बी तो हर साइड से आते जा रहे हैं। और यार इनको किसी को मत छोड़ना, तोड़ डालो फोड़ डालो।
अबे यार हाँ सबको तोड़ फोड़ डालो। अरे दोस्त यहाँ पे पता नहीं है मोंटी का बच्चा फोन क्यों नहीं उठा रहा है। मैंने गाइस मोंटी और श्यामू दोनों को ट्राई कर लिया फोन, पर गाइस दोनों में से कोई भी फोन नहीं उठा रहा है। कहीं गाइस ये लोग भी तो ज़ॉम्बी नहीं बन गए।
अरे यार फ्रैंकलिन ऐसा नहीं होना चाहिए। अरे ये क्या, यहाँ पे तो ज़ॉम्बी कुछ ज्यादा ही खतरनाक तरीके से मार रहे हैं।
अरे यार हाँ, और दोस्तों यहाँ पे ज़ॉम्बी से एक बंदा भी लड़ रहा है।
अरे यार हमने उस बंदे को भी मार दिया।
अरे तुमने उस बंदे को क्यों मारा?
अरे यार पता नहीं। अरे यार ये क्या, लगता है आर्मी यहाँ पे ज़ॉम्बीज को मारने आ गई है।
अरे यार हाँ दोस्तों आर्मी भी गाइस अपना ऑपरेशन यहाँ पे चला रही है, पर गाइस यहाँ पे मोंटी और शामू में से कोई भी फोन नहीं उठा रहा है। हमें गाइस जल्द से जल्द मोंटी और शामू के बेस पर पहुंचना होगा। गाइस अगर आपको नहीं पता तो मोंटी एक बहुत ज़्यादा खतरनाक गैंगस्टर है, जिसके पास में गाइस लॉस सेंटोस की सबसे ज़्यादा बड़ी गैंग हुआ करती थी। पर गाइस Devil god से लड़ने के बाद में मोंटी की आधी से ज़्यादा गैंग का सफाया हो गया और गाइस अब बच्ची कुछ गैंग के साथ में मोंटी अपनी गैंग को रन कर रहा है और गाइस श्यामू मोंटी का राइट हैंड है। अब यार हाँ कलुए, अभी जल्दी से चल मोंटी के बेस पे। अरे तो दोस्तों ये हम चले मोंटी के बेस पे। गाइस तो हम लोग बस यहाँ पे मोंटी के बेस पे पहुंच गए और गाइस यहाँ पे भी कोई कम ज़ॉम्बीज नहीं है। पता नहीं गाइस कितने सारे ज़ॉम्बीज हैं, इनको बताता हूँ मैं। ये लो गाइस ये पूरी जगह मोंटी की है। वो गाइस एक बहुत ज्यादा बड़ा बिजनेसमैन भी है, ये सारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस उसी का है। अरे दोस्तों ये क्या, यहाँ पे तो गाइस मोंटी का एक भी गार्ड दिखाई नहीं दे रहा है। ये सारे के सारे गार्ड्स गए तो गए कहाँ पे? अब यार कलुए हाँ यहाँ पे तो मोंटी के बहुत सारे गार्ड्स रहते हैं।
अरे यार कहीं ऐसा तो नहीं ये सारे ज़ॉम्बीज बन गए हों।
अरे यार बार बार ऐसी चीजें मत बोलो गाइस, मुझे भी पता नहीं शक क्यों हो रहा है, कहीं ये सारे के सारे ज़ॉम्बीज तो नहीं बन गए। अरे गाइस यहाँ पे ट्रक तो सही सलामत खड़ा है। अरे पता नहीं मोंटी कहाँ पे हो तुम? अरे गाइस मोंटी तो दिखाई नहीं दे रहा है। अरे दोस्तों ये क्या, मोंटी के सारे गार्ड्स तो गाइस यहाँ पे हैं। अरे यार फ्रैंकलिन तुम? अरे हाँ मोंटी मैं, ये तुम कहाँ पे जा रहे हो अपने सारे गार्ड्स को लेके? अरे यार फ्रैंकलिन हम लोगों ने फैसला किया है कि हम लोग यहाँ पे लॉस सैंटोस को छोड़ेंगे। अरे क्या लॉस सैंटोस को छोड़ेंगे? अरे पर क्यों तुमने ऐसा फैसला क्यों किया है? गाइस इससे बाद में बात करूंगा, पहले गाइस इनकी छुट्टी करता हूँ ज़ॉम्बीज की। ये लो आ गया मजा, ये भी लो और ये भी। अरे मेरे पास में ही उठ गया। अरे ट्रेवर बराबर इनको मारो।
अरे यार ट्रेवर बराबर से तुम्हारा क्या मतलब है, मेरा नाम ट्रेवर है।
अरे हाँ तो मारो ना इनको गाइस, ट्रेवर का बच्चा कर क्या रहा है? अरे डार्क नाइट तुम क्या कर रहे हो?
अरे यार इनको मार रहा हूँ और क्या कर रहा हूँ।
अरे दोस्तों ज़ॉम्बीज के बच्चे मर ही नहीं रहे हैं और तुम लोग खड़े खड़े क्या देख रहे हो, इनको मारो। अरे यार हाँ हम मारते हैं, हम मारते हैं। अरे दोस्तों ये क्या, मोंटी के बंदों ने तो यहाँ पे सारे ज़ॉम्बीज का सफाया कर दिया। अरे मोंटी पहले ये बताओ कि तुमने अपने टैंक्स और हेलीकॉप्टर्स यहाँ पे ऊपर क्यों रख रखे हैं इस शिप के ऊपर? अरे फ्रैंकलिन मैंने तुम्हें बताया तो सही, मैं यहाँ पे लॉस सैंटोस को छोड़ के जाने वाला हूँ। अरे क्या लॉस सैंटोस को छोड़ के जाने वाले हो, पर कहाँ पे? अरे फ्रैंकलिन तुम्हें तो पता ही है कि पूरे लॉस सैंटोस में ज़ॉम्बी वायरस फैल गया है और मैं इस ज़ॉम्बी वायरस से इन्फेक्ट नहीं होना चाहता, मेरे बहुत सारे बंदे इस ज़ॉम्बी वायरस के चलते इन्फेक्टेड हो चुके हैं और मैं नहीं चाहता कि मेरे बच्चे कुछ गैंग के मेंबर भी इसी वायरस के चलते इन्फेक्टेड हो जाएं। यहाँ तक कि मेरी बीबी भी इन्फेक्टेड हो चुकी है इस वायरस से। अरे क्या तुम्हारी अभी अभी तो शादी हुई थी? अरे यार हाँ फ्रैंकलिन, पर क्या करूं, शादी होने के चार दिन बाद ही ये सब मुझे देखना पड़ रहा है। मेरी बीबी भी इन्फेक्टेड हो गई है इस ज़ॉम्बी वायरस से।
अरे यार ये तो बहुत ज्यादा बुरा हुआ। अरे यार हाँ हाँ बहुत ज्यादा बुरा हुआ ये तो।
इसीलिए अभी मैं यहाँ पे लॉस सैंटोस को छोड़ के जा रहा हूँ। और फ्रैंकलिन, मैं तो कहता हूँ तुम भी मेरे साथ में चलो, हम लॉस सैंटोस से दूर कहीं चले जाएंगे, वहां पे कम से कम हम लोग इस वायरस से तो बचे रहेंगे। अरे मोंटी के बच्चे पागल हो गए हो क्या? मुझे यहाँ पे एक रास्ता पता है जिसकी मदद से हम पूरे लॉस सैंटोस से ये ज़ॉम्बी वायरस को हटा सकते हैं। यहाँ पे मिलिट्री बेस पे काफी सारे साइंटिस्ट इस ज़ॉम्बी वायरस को ठीक करने के लिए एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, पर मिलिट्री बेस पे ज़ॉम्बीज का बहुत ज्यादा खतरनाक हमला हो गया है और मिलिट्री बेस के कर्नल ने जल्द से जल्द हमें बुलाया है उसकी मदद करने के लिए, क्योंकि मिलिट्री बेस पे भी एक के बाद एक सारे सोल्जर्स इन्फेक्टेड होते जा रहे हैं और हमें ही उन साइंटिस्ट को बचाना होगा, वरना अगर वो साइंटिस्ट ज़ॉम्बी वायरस से इन्फेक्टेड हुए तो लॉस सैंटोस को फिर कोई भी ठीक नहीं कर सकता है।
अरे यार हाँ।
अरे फ्रैंकलिन नहीं नहीं, अब मैं अपने और मेंबर्स को इन्फेक्टेड होते हुए नहीं देख सकता। मैं अपने गैंग के मेंबरों की जान को दोबारा से दाव पे नहीं लगा सकता। एक तो Devil god के चक्कर में मेरी आधी से ज्यादा गैंग खत्म हो गई थी, बच्ची कुची गैंग के साथ में मैं अपना बिजनेस चला रहा था, पर अब ये ज़ॉम्बी वायरस भी आ गया और मेरी गैंग के काफी सारे मेंबर्स इस ज़ॉम्बी वायरस से इन्फेक्टेड हो गए, जहां तक कि मेरी वाइफ भी नहीं बची। अरे यार मोंटी भैया, ये तो आपके साथ में बहुत ज्यादा बुरा हुआ। और यार वो तो मुझे पता है। और यार फ्रैंकलिन, मैं तुम्हारे साथ में मिलिट्री बेस पे नहीं चल सकता, मैं तो चला लॉस सैंटोस को छोड़ के, और तुम्हें भी मेरे साथ में चलना चाहिए इससे पहले कि यहाँ पे और भी ज्यादा ज़ॉम्बीज आ जाएं। चलो साथियों, हम लोग चलते हैं। मोंटी, मुझे तुमसे कभी ऐसी उम्मीद नहीं थी मेरे भाई। मैं तो समझता था तुम बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो, बहुत ही ज्यादा बहादुर हो, पर तुम यहाँ पे अपने ही शहर लॉस सैंटोस को इस हालत में छोड़ के जाने के लिए तैयार हो। तुम ऐसे लोगों को माफ करने के लिए भी तैयार हो गए जिनकी वजह से ये ज़ॉम्बी वायरस पूरे लॉस सैंटोस में फैला है। और यार क्या बोल रहे हो फ्रैंकलिन, ये ज़ॉम्बी वायरस किसकी वजह से फैला है यहाँ पे लॉस सैंटोस में? अरे ये ज़ॉम्बी वायरस फैलाया है SERBIAN DANCING LADY ने।
अरे यार फ्रैंकलिन एक मिनट रुको।
अरे क्या बोल रहे हो तुम? अरे हाँ, SERBIAN DANCING LADY ने मुझे भी मार दिया और यहाँ पे ज़ॉम्बी वायरस को फैला दिया। और यार पर तुम तो जिंदा खड़े हो मेरे आगे।
अरे यार हाँ फ्रैंकलिन, ये क्या, तुम्हारी बॉडी तो हमें एकदम ठीक तरीके से दिखाई दे रही है।
अबे कलुए हाँ, तू तो हमें पूरा दिखाई दे रहा है। और यार यहाँ चल क्या रहा है, कोई मुझे बताएगा? अरे यार फ्रैंकलिन भैया ये तो कमाल हो गया, आप तो हमें पूरे दिखाई दे रहे हो। अरे हाँ दोस्तों, लगता है गाइस मेरी बॉडी दोबारा से रीजनरेट हो गई।
अरे यार फ्रैंकलिन, लगता है तुम्हारे अंदर जो लूसीफर की पावर है उनकी मदद से तुम्हारी बॉडी यहाँ पर रीजनरेट हो गई है।
अरे हाँ दोस्तों, मुझे भी ऐसा ही लगता है।
अरे यार तुम लोग पता नहीं कौन सा ड्रामा कर रहे हो। SERBIAN DANCING LADY को तो हमने मार दिया था।
अरे नहीं नहीं मोंटी, ये मत भूलो कि हमने सिर्फ Devil God को मारा था, SERBIAN DANCING LADY को हमने कुछ भी नहीं किया था।
अरे यार क्या बोल रहे हो तुम?
अरे हाँ, याद करो पुरानी वाली लड़ाई में SERBIAN DANCING LADY वहां पे नहीं थी, वहां पे थे तो सिर्फ Devil God, थैनोस, जैक और पेनीवाइस।
अरे हाँ हाँ फ्रैंकलिन, तुमने बिल्कुल ठीक बोला, उस वाली लड़ाई में तो SERBIAN DANCING LADY थी नहीं।
अरे हाँ।
अच्छा तो अब मेरे समझ में आया, इस सब के पीछे SERBIAN DANCING LADY का हाथ है।
अरे मोंटी, हाथ पैर सब कुछ है।
अरे यार फ्रैंकलिन, पर अभी भी मैं अपनी गैंग के मेंबरों की जान को दांव पे लगाने के लिए तैयार नहीं हूँ। फ्रैंकलिन मुझे माफ कर दो, तुम मेरे बहुत ज्यादा अच्छे दोस्त हो, पर मैं तुम्हारी बात को नहीं मान सकता। मैंने पहले ही अपने बहुत सारे अपनों को खोया है। मुझे अब जाना होगा फ्रैंकलिन, मुझे मत रोको।
अरे मोंटी ठीक है, अगर तुमने फैसला कर ही लिया है तो मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, पर याद रखना तुम अपनी पूरी जिंदगी में कभी खुश नहीं रह पाओगे। तुम जब भी आईने में अपना चेहरा देखोगे तुम्हें अपना चेहरा दिखाई नहीं देगा, तुम्हें सिर्फ एक कायर का चेहरा दिखाई देगा जो कि अपने शहर को ऐसे ही मरता हुआ छोड़ के चला गया और जो कि अपनी वाइफ का बदला भी नहीं ले पाया उस SERBIAN DANCING LADY से।
फ्रैंकलिन कायर तुमने किसको बोला? मोंटी द ग्रेट को तुमने कायर बोला। मोंटी कायर नहीं है फ्रैंकलिन।
पर तुम भाग तो ऐसे ही रहे हो कायरों की तरह।
अरे बॉस, ये कायर तो आपको शोभा नहीं देती। अगर श्यामू सर इस जगह पे होते तो वो भी हमें यहाँ पर लड़ाई करने के लिए बोलते। आपको हमारी चिंता नहीं करनी चाहिए, हम तो लड़ाई के लिए तैयार ही हैं। अरे यार हाँ हाँ मोंटी बॉस, हम लोग तो एकदम तैयार हैं।
अरे यार हाँ हाँ, हम सब लोग तैयार हैं अपने साथियों का बदला लेने के लिए।
अरे यार हाँ, हम लोग अपने साथियों का बदला लेके ही रहेंगे।
अरे हाँ, हम अपने लॉस सैंटोस को ऐसे ही छोड़ के नहीं जा सकते, हमें अपने साथियों का बदला लेना ही होगा। मोंटी बॉस, हम लोग तैयार हैं जंग के लिए, आप बस इशारा करिए, आपका एक ही इशारा हमारे लिए काफी होगा। <laughs> अरे मोंटी क्या हो गया तुम्हें? <laughs> तुम लोगों ने, तुम लोगों ने मेरी आंखें खोल दी। अब मोंटी भागेगा नहीं, मोंटी सामना करेगा, पूरे लॉस सैंटोस को वापस से ठीक करेगा और उस SERBIAN DANCING LADY का किस्सा खत्म करेगा। चलो साथियों, सारे हथियार को निकाल लो, आज हम धावा बोलने वाले हैं इन ज़ॉम्बी से, और साइंटिस्टों को बचाने की जिम्मेदारी मोंटी द ग्रेट की होगी और उसकी गैंग की होगी। चलो साथियों, जल्दी जल्दी तैयारियां शुरू कर दो, हमले के लिए तैयार हो जाओ। मिलिट्री बेस पे हमें ज़ॉम्बीज के ऊपर हमला करना है।
हम्म,
मोंटी मेरे दोस्त, तुम्हारा ये रूप देख के मुझे बहुत ज्यादा खुशी हुई।
अरे यार फ्रैंकलिन, तुमने तो मेरी आंखें ही खोल दी।
अभी हम लोग चलेंगे मिलिट्री बेस पे, अपने जाबाज साइंटिस्टों को बचाएंगे। चलो मेरे जाबाज साथियों। अरे हाँ दोस्तों, हम लोग अभी चलते हैं मिलिट्री बेस पे, तुम सब लोग भी जल्दी से गाड़ी में बैठ जाओ।
अरे यार फ्रैंकलिन ठीक है ठीक है। अरे यार हाँ हाँ ठीक है ठीक है।
गाइस तो यहाँ पे मोंटी के सारे के सारे बंदे मिलिट्री बेस पे जाने के लिए तैयार हैं और गाइस खुद मोंटी भी। और गाइस यहाँ पे सबसे आगे मैं चलने वाला हूँ, तो आ जाओ मोंटी के सारे के सारे बंदों। गाइस ये देखो, ये सब लोग हमारे पीछे पीछे आते जा रहे हैं। और गाइस मोंटी खुद अपने हेलीकॉप्टर में आएगा, क्योंकि गाइस मिलिट्री बेस पे काफी सारे ज़ॉम्बीज होने वाले हैं, इसीलिए गाइस यहाँ पे मोंटी के सारे के सारे साथी मेरे साथ में जाने वाले हैं और कुछ लोग गाइस मोंटी के साथ में खुद आएंगे। अरे दोस्तों ये क्या कर रहे हैं पीछे? अरे तुम लोग यहाँ पे ये क्या कर रहे हो? पता नहीं गाइस ये मोंटी के बंदों को गाड़ी चलाना आता भी है कि नहीं। अरे दोस्तों ये क्या, ये तो मेरे में ही ठोक रहे हैं। अरे यार ये एक नंबर के निकम्मे हैं। अरे दोस्तों ये लोग तो आपस में ही ठोका ठोकी कर रहे हैं। अरे तुम लोग जल्दी से आ जाओ। अरे दोस्तों ये क्या, इस टैंक ने दूसरी वाली गाड़ी पलट दी। पता नहीं दोस्तों ये क्या करके हटेंगे। तो गाइस मेरे ख्याल से यहाँ पर ट्रैफिक कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, तो मुझे कोई खुली जगह पर जाना चाहिए। गाइस ये टैंक वाला बंदा तो एकदम क्रेजी है। तो गाइस हम लोग चल रहे हैं मिलिट्री बेस पे और गाइस ये भी मोंटी के ही बंदे हैं जो कि गाइस इन ट्रक्स में हैं। तो गाइस जल्दी से जल्दी हम लोग चलते हैं यहाँ पे। अरे दोस्तों ये क्या टैंक वाला कहाँ से ला रहा है? अरे तुम लोग मेरे साथ में चलो जल्दी से जल्दी। तो गाइस हम लोग चलते हैं मिलिट्री बेस पे।
अरे यार हाँ, हमें यहाँ पे जल्द से जल्द इन सबको सबक सिखाना है।
अरे हाँ दोस्तों, अरे दोस्तों ये क्या मैं खुद कहाँ से लेके जा रहा हूँ, शायद इस तरफ से निकलना होगा। अरे हाँ दोस्तों गाइस ये टैंक वाला बंदा आ गया, बाकी के बंदे भी आ ही रहे होंगे। तो गाइस चलो हम लोग जल्दी से चलते हैं मिलिट्री बेस पे। गाइस तो पीछे से दूसरा वाला टैंक भी आ गया है और उसके पीछे गाइस मोंटी का एक ट्रक भी आ गया है। तो गाइस मेरे ख्याल से अभी हमें चलना चाहिए यहाँ पे, सीधे सीधे चलते हैं गाइस, क्योंकि ये ड्राइवर एक नंबर के बेवकूफ़ हैं, पता नहीं ये कहाँ कहाँ ठोकते जा रहे हैं। तो चलो गाइस हम लोग चलते हैं मिलिट्री बेस पे अटैक करने के लिए। अब यार कलुए मैं ये सोच रहा हूँ कि मोंटी आएगा कि नहीं। अरे क्यों नहीं आएगा, मोंटी जरूर आएगा, क्योंकि गाइस मोंटी बहुत ज्यादा बहादुर बंदा है और गाइस उसके बंदे भी। तो मिलिट्री बेस पे पहुंच के हम लोग डिसाइड करते हैं। अरे दोस्तों ये क्या हो गया, लगता है गाइस कोई ब्लास्ट जैसा कुछ हुआ है, पता नहीं गाइस। गाइस तो हम सबके सब पहुंच गए हैं मिलिट्री बेस पे और गाइस मिलिट्री का कर्नल मेरा दोस्त है और गाइस वो यहीं पे खड़ा है। अरे फ्रैंकलिन मेरे यार क्या कर रहे हो? अरे हालचाल बाद में पूछना, पहले ये बताओ कि सारे के सारे ज़ॉम्बीज कहाँ पे हैं? अरे यार हमने इस वाले हिस्से के सारे ज़ॉम्बीज को काबू में कर लिया है, वो मिलिट्री बेस के बिल्कुल बीचों बीच में है। अरे अच्छा अच्छा, तो कर्नल ये बताओ तुम ड्रेस में क्यों नहीं हो? अरे यार वो मैं सुबह सुबह नहाने जा रहा था, तभी यहाँ पर ज़ॉम्बीज का अटैक हो गया, मैं क्या करूँ? अरे अच्छा, तो मोंटी हमें अपने सारे बंदों को अंदर भेजना होगा। अरे यार मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ, तुम तैयार हो कि नहीं? अरे हाँ हाँ बॉस, हम सब लोग भी एकदम तैयार हैं ज़ॉम्बीज का खात्मा करने के लिए। अरे यार तो ठीक है, तुम सब लोग अंदर जा सकते हो।
अरे सिपाहियों खोल दो gate.
Five minutes later.
Guys हम लोग यहाँ पे मिलिट्री बेस के अंदर तो आ गए हैं, पर गाइस यहाँ पे सारे के सारे आर्मी वाले ही ज़ॉम्बी बन गए हैं। पता नहीं गाइस हम लोग इनको कैसे रोकेंगे। गाइस ये लोग आपको ब्लू ब्लू से दिखाई दे रहे हैं, ये तो गाइस मोंटी की गैंग के ही मेंबर हैं। बस गाइस आर्मी वाले कर्नल ने इनको हाईटेक हथियार दे दिए हैं। बाकी गाइस ये मोंटी की गैंग के ही मेंबर हैं। इन सारे ज़ॉम्बीज को गाइस हम लोग छोड़ेंगे नहीं। यहाँ पे गाइस ट्रेवर भी लड़ रहा है, ट्रेवर बहादुरी से लड़ते रहो। गाइस पता नहीं यहाँ पे कितने सारे लोग हैं। इनकी गाइस मिसाइल को फोड़ देता हूँ आर्मी वालों की। अरे यार गाइस ये मिसाइल क्यों नहीं फूट रही है? अरे ये एक और ज़ॉम्बी आ गया। गाइस यहाँ पे पता नहीं कितने सारे ज़ॉम्बीज हैं और साइंटिस्ट बता रहा था वो उस टावर के अंदर हैं। गाइस आर्मी वालों ने उन साइंटिस्ट को उस टावर के अंदर रखा है और गाइस मोंटी की गैंग के सारे बंदे भी मेरे साथ में ही चल रहे हैं, क्योंकि गाइस हमारा मेन मोटो इन साइंटिस्टों को बचाना है। इसीलिए गाइस हम जितना हो सके इन ज़ॉम्बी से बच के साइंटिस्ट को बचाने वाले हैं। एक काम करता हूँ गाइस, मेरे पास में आरपीजी होगी, इनको आरपीजी से बताता हूँ। अरे ये तो गाइस यहीं पे भाग के आ रहा है। पता नहीं गाइस मोंटी की गैंग के मेंबर क्या कर रहे हैं, इसको पीटते क्यों नहीं?
अरे यार फ्रैंकलिन, मुझे तो बहुत ज्यादा डर लग रहा है, यहाँ पे तो बहुत सारे ज़ॉम्बी हैं।
अरे यार हाँ ट्रेवर, गाइस पता नहीं ये मोंटी अपने टैंक्स वैंक्स को लेके कहाँ पर रह गया।
अरे यार वो तो यहाँ पे ज़ॉम्बीज ने पहले ही रोक दिए।
अरे गाइस इन ज़ॉम्बीज के अंदर इतना दिमाग कहाँ से आ गया? गाइस अभी हमें यहाँ पे जल्दी से टावर के ऊपर जाना होगा। वैसे इस टावर के ऊपर जाना कैसे है?
अरे यार ये तो मोंटी को ही पता होगा।
अरे मोंटी को कैसे पता होगा?
अरे मेरा मतलब कर्नल को ही पता होगा।
अरे कर्नल कहाँ पे है? कर्नल को जल्दी से बुलाओ गाइस, यहाँ पे जल्दी से हमें इस टावर के अंदर घुस के यहाँ पे इनको बचाना होगा। गाइस यहाँ पे और भी ज्यादा ज़ॉम्बीज आने वाले हैं मेरे ख्याल से। ऊपर गाइस एक प्लेन है मेरे ख्याल से, पता नहीं गाइस यहाँ पे कुछ ना कुछ तो दिखाई दे रहा है रेडार के अंदर। गाइस यहाँ पे रेडार के अंदर देखो गाइस यहाँ पे और भी सारे कितने सारे ज़ॉम्बीज आएंगे। यहाँ पे इन सबको उड़ाता हूँ। ये लो आ गया स्वाद। गाइस यहाँ पे मैंने इन ज़ॉम्बीज को उड़ा दिया। अभी बस हमें इस टावर के अंदर जाना है। गाइस उस टावर के अंदर गाइस ये ज़ॉम्बीज भी टावर की तरफ ही बढ़ रहे हैं। इनको गाइस छोड़ने नहीं वाला मैं। अरे ये लो, अरे तुम लोग भी इन ज़ॉम्बीज को मारो ना।
अरे यार हम तो मार ही रहे हैं।
अरे हाँ हाँ देख रहा हूँ मैं तुम कैसे मार रहे हो। गाइस इन लोगों पे कुछ हो तो रहा नहीं है, तो तुम लोग यहाँ पे भारी सिक्योरिटी देना, मैं अंदर देख के आता हूँ कि साइंटिस्टों का क्या हलचल चल रहा है।
अरे यार ठीक है। अरे यार ज़ॉम्बी आ गए, इनको मारते हैं।
अरे हाँ तुम लोग मारते रहो, मैं जल्दी से गेट के अंदर चलता हूँ। तुम लोग क्या कर रहे हो, गेट के पास हटो। और यार फिर सिक्योरिटी कैसे देंगे? अरे चुपचाप सिक्योरिटी देते रहो। तो गाइस मैं ये मैं चला अंदर। गाइस तो यहाँ पे मैं अंदर आ चुका हूँ और गाइस मुझे यहाँ पे देखना होगा कि आखिरकार साइंटिस्ट है तो है कहाँ। गाइस यहाँ पे कहीं पे भी ज़ॉम्बीज हो सकते हैं। ये बिल्डिंग वैसे भी काफी ज्यादा खतरनाक सी। अरे दोस्तों ये क्या, ये किसकी परछाई है? लगता है गाइस ये ज़ॉम्बी है, अभी इसको ठोकता हूँ। अरे ये ले।
अबे तुझे ठोक दूंगा मैं।
अरे दोस्तों ये क्या, ये तो कोई फौजी है।
अरे यार, अरे कौन है बे तू?
अरे मैं हूँ फ्रैंकलिन। अरे क्या बोला फ्रैंकलिन? अरे हाँ, अरे कर्नल तुम तो मुझे पहचानते होगे। अरे फ्रैंकलिन दूर रहो मुझसे। अरे क्या हो गया?
अरे यार आज भी मुझे याद है, तुमने मुझे बहुत ज्यादा पीटा था।
अरे वो तो तब पीटा था ना जब मैं गैंगस्टर था।
अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है। वैसे तुम्हें यहाँ पे किसने बुलाया है?
अरे वो दूसरे वाले जर्नल है ना, उन्होंने।
अरे यार उसने तुम्हें क्यों बुलाया?
अरे वो मुझे नहीं पता, मुझे यहाँ पे इन साइंटिस्ट की सेफ्टी की जिम्मेदारी मिली है।
अरे क्या?
अरे हाँ, और मैं यहाँ पे अपनी गैंग के सौ बंदों को लेके आया हूँ, वो यहाँ पे नीचे पहरा दे रहे हैं। अरे बॉस साहब बोले तो इसको उड़ा दूं? अरे भाई नहीं नहीं, मैं तो तुम्हारी सेफ्टी के लिए आया हूँ और मैं यहाँ पे ज़ॉम्बी वायरस से इन्फेक्टेड भी नहीं हूँ। पर तुम्हारे इस टावर के नीचे बहुत सारे ज़ॉम्बीज हैं, पता नहीं मेरी गैंग उनको कितनी देर तक रुक पाएगी। पूरा का पूरा मिलिट्री बेस गाइस ज़ॉम्बीज में बदल गया है। बस यहाँ पे कुछ गिने चुने से लोग हैं जो कि बच गए हैं। तो ये सारे साइंटिस्ट है ना?
अरे यार हाँ, और वो साइंटिस्ट लेडी हैं।
अरे अच्छा, ये साइंटिस्ट लेडी हैं। अरे ठीक है ठीक है, तो हमें यहाँ से इनको ले जाना होगा।
अरे यार वो तुम कैसे ले जाओगे?
अरे मैं यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर लेके आया हूँ, अभी मैं अपने दोस्त को फोन लगाऊंगा, वो यहाँ पे हेलीकॉप्टर लेके आएगा। हम इस कांच को तोड़ के उस हेलीकॉप्टर में कूद जाएंगे, वो हेलीकॉप्टर को बिल्कुल इस जगह पे लगा देगा।
अरे यार ठीक है ठीक है, जल्दी करो जो करना है।
अरे हाँ ठीक है, तो दोस्तों मैं जल्दी से मोंटी को कॉल लगा देता हूँ। अरे मोंटी। अरे यार हाँ फ्रैंकलिन बोलो बोलो। अरे हेलीकॉप्टर को लेकर टावर के पास में आ जाओ। अरे यार ठीक है ठीक है, आ रहा हूँ आ रहा हूँ। अरे हाँ दोस्तों, तो मोंटी यहाँ पे हेलीकॉप्टर को लेके आ रहा है। अरे दोस्तों ये क्या, नीचे से आवाज कैसी आ रही है? अरे यार तुम अपने साथ में ज़ॉम्बीज को लेके आए हो। अरे ऐसा नहीं हो सकता, मेरे सौ के सौ गैंग मेंबर गेट के बाहर थे, ज़ॉम्बीज कैसे भी अंदर आ ही नहीं सकते हैं। अरे तुम्हें ही देख के आना होगा। अरे ठीक है ठीक है, देख के आ रहा हूँ। गाइस एक तो इनकी सेफ्टी करो, ऊपर से गाइस इनके कहने पे देख के भी आओ। खैर गाइस कोई बात नहीं, हमें गाइस लॉस सैंटोस को बचाने के बारे में सोचना होगा। इन साइंटिस्टों का बचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना गाइस लॉस सैंटोस नहीं बच पाएगा। गाइस इस लिफ्ट में तो कोई भी नहीं है, यहाँ पे चल के देखता हूँ। गाइस नीचे से आवाज़ आ रही है। अरे गाइस ये तो ज़ॉम्बीज की आवाज़ है, पर गाइस हो सकता है इक्का दुक्का ज़ॉम्बी आ गया हो, मतलब एक दो ज़ॉम्बी हो सकता है यहाँ पे गलती से आ गए हों। उनको तो गाइस अपनी शॉटगन से ऐसे ही उड़ा दूंगा मैं। यहाँ पे कौन सा कमरा है? गाइस ये तो लॉक है। अभी गाइस अंदर चलता हूँ। अरे गाइस ये आवाज़ तो तेज होती जा रही है। चौथे फ्लोर पे आ गया हूँ गाइस मैं। जितना गाइस मैं पहले चढ़ के आया था ना, उतना ही मुझे गाइस अब वापस जाना पड़ेगा। खैर गाइस चलो कोई बात नहीं, हम लोग जल्द से जल्द यहाँ पे पहुंचने की कोशिश करते हैं। तीसरे फ्लोर पे आ गया हूँ और गाइस, अरे गाइस ये क्या, यहाँ पे पता नहीं कैसी आवाजें आ रही हैं। इन ज़ॉम्बीज को छोड़ूंगा नहीं मैं आज। गाइस यहाँ पे दूसरे वाले फ्लोर पे भी आ गया हूँ मैं, और गाइस ये सारे डोर पता नहीं कैसे लॉक है। लगता है गाइस मिलिट्री ने ही इनको लॉक कर दिया होगा। अब गाइस फर्स्ट फ्लोर पे भी शायद मैं पहुंचने वाला हूँ। हाँ गाइस फर्स्ट फ्लोर पे मैं पहुंच गया हूँ। अभी यहाँ से देखता हूँ। अरे गाइस ये क्या, यहाँ पे तो गाइस कोई दिखाई नहीं दे रहा है। अरे यार फ्रैंकलिन सर, हमें आपको एक खबर सुनानी है। अरे क्या हुआ? अरे फ्रैंकलिन सर हम कुछ ही लोग बचे हुए हैं। अरे क्या, तुम तो सौ के सौ लोग थे, तुम बस पांच छह लोग ही बचे हो। अरे यार हाँ Franklin sir, Monty sir helicopter लेने गए हैं, बाकी सारे के सारे लोगों को यहाँ पे ज़ॉम्बीज ने अपना खाना बना लिया है। अरे तुम क्यों झूठ बोल रहे हो? मेरे सारे के सारे दोस्त, अरे दोस्त ये क्या, ये क्या किया है मेरे दोस्तों के साथ में? अरे अरे दोस्तों मैं देख भी नहीं पा रहा हूँ। अरे फ्रैंकलिन सर अभी हमें इनका क्या करना चाहिए? अरे मारो इनको गाइस, यहाँ पे सारे के सारे बंदे यहाँ पे। अरे ट्रेवर तुम जिंदा हो।
अरे यार फ्रैंकलिन, मैं नहीं बच पाऊंगा।
अरे अरे दोस्त ये क्या ट्रेवर, ट्रेवर के साथ में क्या हुआ? अरे तुम एक काम करो, तुम लोग यहाँ पे इन सबको हॉस्पिटल लेके जाओ, मैं इन ज़ॉम्बीज को छोड़ूंगा नहीं। आज मेरे हाथों से कोई भी नहीं बचेगा। मेरे दोस्तों का इन लोगों ने ये हाल किया है। फ्रैंकलिन क्लिंटन आज किसी को नहीं छोड़ेगा। अरे सर, मैंने यहाँ पे बाकी सारे लोगों को बोल दिया है कि हमारे साथियों को हॉस्पिटल ले जाएं। अभी मैं और आप ही यहाँ पे लड़ेंगे। अरे ठीक है, यहाँ पे गाय सारे के सारे ज़ॉम्बीज की यहाँ पे खटिया खड़ी कर देंगे हम लोग। कहाँ गए ये सारे के सारे ज़ॉम्बीज? अरे यार फ्रैंकलिन सर बचाओ मुझे। अरे यहाँ पे कितने सारे ज़ॉम्बीज आ गए, पर इनमें से मुझसे कोई भी नहीं बचेगा। अभी इनको लाइन से बता दूंगा। अरे तुम ठीक हो ना? अरे यार फ्रैंकलिन सर मैं तो गया काम से। अरे दोस्त मुझे कुछ ना कुछ जल्दी से करना पड़ेगा। अरे ये लो मेरी मशीन गन, इनसे अभी इन सबका सफाया करता हूँ। ये लो, आ गया स्वाद। अभी इनमें से कोई भी नहीं बचेगा। अरे यार फ्रैंकलिन सर बचाओ। अरे हाँ हाँ बचा ही रहा हूँ। अरे दोस्त ये क्या, ये कितने सारे ज़ॉम्बीज हैं, इन सबको एक ही साथ में खत्म कर दूंगा मैं। अरे यार फ्रैंकलिन सर, अरे यार आ, मैं तो गया काम से। इन लोगों ने मेरे दोस्तों को यहाँ पे घायल किया है, इनमें से कोई भी नहीं बचेगा। आज इनमें से सबको तोड़ फोड़ डालूंगा मैं। ऐसे काम नहीं चलेगा, मुझे पता है कैसे काम चलेगा। ये लो, ये भी लो, और ये भी लो, और ये खाओ, आ गया मजा। अरे अरे दोस्त ये क्या, इतने सारे ज़ॉम्बीज ने मुझे घेर लिया है। आह दोस्तों ये तो मुझे खाते जा रहे हैं। आह अरे आह ये क्या हो रहा है? अरे दोस्तों ये क्या, ल्यूसिफर की पावर्स आ गई। पर दोस्तों ये तो थोड़े अलग से विंग नहीं लग रहे हैं।
अरे यार फ्रैंकलिन,
अरे डार्क नाइट तुम यहाँ पे कैसे आ गए?
अरे यार फ्रैंकलिन, तुम्हारी लूसीफर की पावर्स वापस आ गई।
अरे हाँ लग तो ऐसा ही रहा है, किसी को नहीं छोड़ूंगा मैं।
अरे यार फ्रैंकलिन हाँ मारो इन सबको।
दोस्तों मैंने यहाँ पे इन सबको मार दिया है।
अरे यार फ्रैंकलिन, लगता है तुम्हारी लूसीफर की पावर पहले से बहुत ज्यादा खतरनाक हो गई है।
अरे मुझे भी ऐसा ही लगता है गाइस, मुझे लगता है मेरी ल्यूसिफर की पावर यहाँ पे इवॉल्व हो गई है और अब मैं बन चुका हूँ सुपर ल्यूसिफर।
अरे यार मुझे भी ऐसा ही लगता है।
अभी डार्क नाइट तुम चिंता मत करो, यहाँ पे इन सारे के सारे ज़ॉम्बीज को अब मैं दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे फ्रैंकलिन के दोस्तों को मारने का क्या अंजाम होता है। ये देखो।
अरे यार फ्रैंकलिन ये क्या कर रहे हो, तुम तो इनको मार रहे हो।
अरे हाँ इन्हें मारना ही होगा, इन्होंने मेरे दोस्तों को नुकसान पहुंचाया है, मेरे सारे के सारे दोस्तों को हॉस्पिटल पहुंचा दिया है।
अरे यार फ्रैंकलिन बस करो बस करो, मेरे ख्याल से इतना काफी रहेगा। यहाँ पे सारे ज़ॉम्बीज को हमने ठिकाने लगा दिया है।
अरे हाँ डार्क नाइट ठीक है, एक और ज़ॉम्बी रह गया है, उसको चलो छोड़ते हैं गाइस। तुम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हो डार्क नाइट के पास में?
अरे यार फ्रैंकलिन बस करो।
अरे यार डार्क नाइट अभी बस नहीं होगा, अभी होगा तो युद्ध। क्योंकि दोस्तों जब मेरे पास में ल्यूसिफर की पावर्स आती थी तो मैं बहुत ज़्यादा पावरफुल महसूस कर रहा था, पर अब मेरे पास में जब ये वाली ताकत आई है तो गाइस मैं इतना ज़्यादा पावरफुल महसूस कर रहा हूँ जितना कि मैंने पहले कभी महसूस नहीं किया।
अरे यार अच्छा फ्रैंकलिन।
अरे हाँ ये विंग्स सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं। और अभी डार्क नाइट मैं जाने वाला हूँ SERBIAN DANCING LADY से लड़ने के लिए, वो भी अकेले।
अरे यार पर अभी नहीं, तुम उनका सामना नहीं कर पाओगे।
अरे डार्क नाइट, तुमने क्या बोला? मैं उसका सामना नहीं कर पाऊंगा। अभी मैं तुम्हें अपना अटैक दिखाता हूँ। इस अटैक की मदद से मैं सब कुछ कर सकता हूँ।
अरे अरे ये कौन सा अटैक है?
अरे ये एक स्पेशल टाइप का अटैक है जिसको कि मैं अभी यूज नहीं करना चाहता, पर अगर मैंने इसको यूज किया तो मुझे नहीं लगता कि SERBIAN DANCING LADY बच पाएगी, क्योंकि इस अटैक से मुझे अपने अंदर बहुत ज्यादा पावर महसूस हो रही है। ये विंग सच में बहुत ज्यादा पावरफुल हैं। तो डार्क नाइट चलो हम लोग चलते हैं SERBIAN DANCING LADY के पास में। तुम मुझे टेलीपोर्ट कर सकते हो ना?
अरे यार हाँ कर तो सकता हूँ।
अरे तो फिर जल्दी से टेलीपोर्ट करो।
अरे यार ठीक है। रब दी तू गैस नहीं हो तबे थाया अबे ठाया या I am a rider go faster.
अरे दोस्त ये क्या हो रहा है? लगता है गाइस हम लोग टेलीपोर्ट होने वाले हैं।
अरे यार तो फ्रैंकलिन लो, हम लोग आ गए।
अरे अरे पर मेरे पंख कहाँ पे गए?
अरे यार ये क्या कर रहे हो तुम? तुम्हारे पंख कहाँ पे गए?
अरे मुझे नहीं पता।
अरे यार मुझे दोबारा से टेलीपोर्ट करना होगा।
<laughs> यहाँ पे मेरा जादू चलता है डार्क नाइट, अब तुम दोबारा से टेलीपोर्ट नहीं कर पाओगे, समझे?
अरे अरे मुझसे दूर हो जाओ।
<laughs> ये डर मुझे अच्छा लगा डार्क नाइट, ये डर मुझे अच्छा लगा। प्यासे के पास में कुआं खुद चल के आया है और अब ये प्यासा इस कुएं की जो हालत करेगा ना वो कोई समझ भी नहीं पाएगा। <laughs>
अरे यार फ्रैंकलिन, मैं इसका मुकाबला नहीं कर पाऊंगा, तुम्हें अपने विंग्स को लाना होगा। तुमने बोला था कि तुम इन विंग्स की मदद से इन सबको पीटोगे।
अरे मैं विंग्स को दोबारा से लाने की कोशिश करता हूँ। इससे पहले कि तुम विंग्स को लेके आओ उससे ही पहले मैं तुम्हारा काम तमाम कर दूंगी। अरे अरे मुझसे दूर हो जाओ। बोल बंसी वारे की जय।
अरे अरे ये क्या किया तुमने?
अरे दोस्त ये क्या हुआ? अरे यार ये क्या, तुम्हारे पास में ल्यूसीफर की सबसे ज्यादा खतरनाक पावर आ गई है। अरे वो तो मेरे पास में आई गई है, पर ये विंग्स क्यों नहीं आए? एक बार गाइस दोबारा से कोशिश करता हूँ। बोल बंसी वारे की जय। अरे दोस्तों ये देखो मेरे पास में ल्यूसीफर के विंग्स आ गए। अरे पर ये मेरे Devil God के विंग्स के आगे नहीं टिक पाएंगे। साथियों सबके सब आ जाओ इसको घेरने के लिए। अरे यार ठीक है ठीक है, अभी आते हैं।
गाइस तो आपने देखा कि कैसे मैंने इन सब की बैंड बजा दी। ये लोग मेरे आगे थोड़ी देर भी नहीं टिक पाए। और गाइस SERBIAN DANCING LADY को तो मैंने कुछ ज्यादा ही बुरी तरीके से पीट दिया। अभी गाइस मैं अपने विंग्स को पूरी तरीके से कंट्रोल कर सकता हूँ। अब ये मेरे पूरे कंट्रोल में है। अभी मैं इनको थोड़ा अंदर ही रख लेता हूँ। अरे फ्रैंकलिन, तुमने मेरे साथ में बहुत ज्यादा बुरा किया है। अरे तो तुमने मेरे दोस्तों के साथ में कौन सा बहुत ज्यादा अच्छा किया था? गाइस अभी ये उठने की हालत में बिल्कुल भी नहीं है। अभी मैं अपने सारे दोस्तों को छुड़ा लेता हूँ। <laughs> अरे अरे Devil god, <laughs>
मैं जिंदा हो गया। ल्यूसिफर, तुमसे मुझे अपना बदला लेना है।
अरे अरे दोस्तों ये क्या, ये ल्यूसिफर कैसे जिंदा हो गया?
<laughs> ये मेरे विंग्स हेल में जाने के बाद बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो गए हैं ल्यूसिफर, और अवेंजर्स की पावर को सोखने के बाद तो मैं और भी ज्यादा खतरनाक हो गया हूँ।
अरे हाँ Devil god, इस ल्यूसिफर को मत छोड़ना, मार डालो इस ल्यूसिफर को। गाइस तो अब मेरा सबसे बड़ा दुश्मन Devil god हेल से जिंदा होके आ गया है और गाइस अब ये फ्रैंकलिन को चैलेंज कर रहा है। तो गाइस देखना ये है फ्रैंकलिन अपने सुपर ल्यूसिफर की पावर से हेल से आए हुए Devil god को हरा पाता है या नहीं। और गाइस ये आपको पता चलेगा नेक्स्ट एपिसोड में। तो गाइस नेक्स्ट एपिसोड देखने जरूर आना। Bye bye.